हलो इस्टुडेंट्स माइसेल्फ नितिन सीम आजके इस वीडियो में हम लोग असेस्मेंट फार लर्निंग पीपर में यूनिट फ्यप्त में डिस्कूशन करेंगे इससे प्रिवियस के वीडियोज में हम लोगों ने एन पीसी नावा पावर टेकर सामानिस सांभवता वक्र सामान प्रायक्ता वक्र या प्रायक्ताओं का वक्र इक्यात बिंदों के बारे में देखा कि इसका historical background क्या है, इसके क्या-क्या characteristics है, इसके क्या-क्या uses है, इन सब को 2-4 वीडियोज में उन लोगों ने दिखने का प्रियास किया है, आज इसी कड़े में आगे वढ़ते हैं और यह समझने का प्रियास करते हैं, कि किसी भी आकड़ाज को, डाटाज को हम खाचित्र के र समयक्त को डाटाज को ग्राफिक की रूप में प्रियान करते हैं, या ग्राफिक की रूप में से समझते हैं, तो इसमें कैसे समझते हैं, इसमें क्या-क्या कठिनाईया, क्या-क्या प्रिसानिया आती हैं, इस बिंद को हम देखने का प्रियास करते हैं, सांख्य की विद, सा संखिक्याद संखिक्यां सोते हैं स्टेटिश को भले बात समझ सकते ची замकिसी भी ड्राटा को समझना। यह संखिकी ही काम एल सभनानाद को समझत क्रूद साहधारण जन्मानस को नहीं समझत bew स्दाता फोता आप सामान जन्मानस होता है उसको डाटाज को जानना अतनत आश्यक होता है जैसे सामान जन्मानस के लिए डाटाज को जानना कैसे ज़रूरी होता है इसके क्या-क्या उद्देश यो हो सकते हैं अलग-अलग जैसे हम पहला उद्देश समझते हैं कि किसी विद्याले के विविन छात्रों के भीवेन विशों में सफलता कर्यान दो कि इस विशय में कितने लोग से अंग इसकूर किया इन समझने के लिए डाटा अउश्यक हो जाता है कि का एक उद्ब्श ये भी है कि आपने डाटाज को जन्मानस के पहुंचकी यूगी बनाना दी satiqi इसको प्रोप मेर्जड किया जाये सथन जन्मानस भी उसको अपयोग या लाग पर आप सके उसा नहीं है है इसका मतलब वो डाटा नियर्थक है कि अवल इस्टेटिस यह नहीं उसको प्योग कर सकते हैं जो संकिकी का इस एक यूज यह भी है कि हमने डाटा को आप वेपुल तर आप लोगों तर पहुंचाया जा सके नेस्ट को साधांट जन्मानस के लिए उपयोगी वह वह बोधिका में बनाने के लिए उन्हें ग्राफिक की रूप weary प्रस्टित किया जाता है क्राप चित्र के रूप में कैसे प्रजम्ट किया जाता है इसलिए कि आ तक做 यह बड़ी रेखाचित्रों की सहायता से टाटाज को सरलता वा सिग्रता से समझ में आ सके और अधिक समय तक याद रहे या सम नहीं रहे उस बात तथ्य को इसलिए इसका पयोग हम को पड़ता है विविन प्रकार्ज के रेखाचिंत्रों को तयार करने की विद्रियों को समझने से पूर्व हम यह समझ लें कि रेखाचिंत्रों को प्रजेंट करने के लिए उसकी गंती सब्दावली क्या है उसके क्या क्यासे धांत हैं किसके किन पराप्राओं को जान लेना उचित है इसके जान लेने से दाटाज को ब्रह विवस्थित रूम वाई यस को कैसे समझते हैं किया से ग्राब देखते इस बिए को देखने का प्यास कते हैं इस वीडियों में जानते हैं कि में देखें जब हम ये बात कह रहे हैं कि हम अपने डाटाच को ग्राफी की रدم में प्रिजन करने से पहले उसके कोडिनेट को समझते हैं या उसके कोडिनेट की बातों को हम जान लेते हैं तो इसमें दो तती सामने आते हैं यह जो कोडिनेट्स हैं यह फोर कोडिनेट्स होते हैं यह जो फोर कोडिनेट्स हैं जो इस प्रकार हैं जिसमें यह कहा गया कि डाटा जिसमें x-axis यह ऑज वैल्टिकल आइसक्स यह भी y-axis इस में जो भी-कॉजडिन पढ़ें था फस्ट कॉजड एंटमे यह दोनों पाजितिव होंगे जैसे यह तेखिए जिरो एक्सीँ से जब राइट साइड जाएंगे तो आप देखेंगे प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4 and so on और इसी से जब हम left side जाएंगे तो अब देखेंगे माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 5 and so on x-axis से जब upward की direction में जाएंगे उपर की दिशा में जाएंगे positive sign as like प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, प्लस 5, प्लस 7 and so on x-axis के जब downward में जाएंगे नीचे के direction में जाएंगे माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 5 and so on तो आपने ये देख लिया कि हम किसी फे axis में उसके datas को जब coordinate के form में अप्रियंट करते हैं उनके qualities में उसके क्या क्या signs होते हैं उसको समझ लिया जैसे धनात्मक sign दोनों हो यद x-axis और y दोनों positive हो तो फस्ट क्यार्टेंट x-axis और y-axis x negative हो y positive हो तो second quarter जैसे इसमें point minus 4 और 3 x जो x minus 4 है over negative है अर्था second quarter और जो y-axis की बात आती है और फस्ट क्यार्टेंट हम क्यार्टेंट जब लिखते रहे होते हैं तो फहला डिजिट लिखते x-axis से होता है आप थर्ड क्यार्टेंट की बात करेंगे तो आप देखेंगे दोनों negative sign यहाँ पे minus 4 यह minus 2 और तद यह क्यार्टेंट minus 4 minus 2 यहाँ पे दोनों sign negative पाया गया और इसके ज़स्ट बिपरीत आप अपोजित जब यह देखेंगे फोर्थ क्यार्टेंट आप समझेंगे फोर्थ क्यार्टेंट में एकस एकसिस पाजड़ू य एकसिस नेगटिव इटी मेंस एकस एकसिस में प्लस टू य एकसिस कलम में minus 4 यहाँ पे यह क्यार्टेंट बना 2 minus 4 अब आप यह समझ चुकी होंगे किसी रीद डाटाज को ग्राप के रूप में एकस बाजड़ एकसिस पे कोडिनेट के फ़ाउन में हम कैसे क्रेट करेंगे उसके कोडिनेट पर sout में यह दोनो olan पुछ पुर्स नेगिठुव साइन यह दोनों प्लस्जड़ू साइन यह कि एक है या एक पाल्स टू है इसको हम किस एक्सस में कितना मेजर्मेंट पर प्रजेंट करेंगे इस बात को आप लोगोंने समझ रखा है अब हम इसी टाटाज को यह देखते हैं डंड आरेक के रूप में बाइब पाइचार्ट के रूप में ब्रित्चाल्ट के रूप में ओलिग्यों तोरण के रूप में रेक्टेंगल आयत के रूप में कैसे प्रजेंट करेंगे इस बात को समझेंगे और इसका पहला पार्ट हम समझेंगे बार ग्राफ डंड आरेक अस्तंभा कृति कालम डाइग्राम में हम डाटाज को कैसे प्रिजेंट करेंगे कैसे समझेंगे उसके कुछ क्रिटिकल विंदूओं को अपने अस्तर से समझने का प्रयास करते हैं कि डंड आरेक को हम अस्तम में आरेक या कॉलन डाइग्राम के नाम से भी जानते हैं जब किसी समझ में विभिंद गुणों वाले व्यक्तियों वस्तों के संख्या प्रश्चित करने के लिए या किसी गुण विसेस पर कई समझों की इस्तिति के तुलनात्मा प्रस्तुत के लिए प्रयाडण डारेक का प्रयोग किया जाता है यह बात तो समझ में आ गई जब किसी समझ की बात किया जाएगा चाहे या समझ का एक ही समझ का विभिन गुण वाले भी प्रयोग के जाएगे तो इन सब बिंदुओं में आप डंडारे का ही उपयोग करेंगे जैसे किसी समू में तीन या चार छात्रों में से चित्र को निम्न लिखे ढंग से प्रशुत किया गया ये देखें इस समू में छात्रों की बात हम लोगों ने कैसे देखा यह देखिए चात्रा समों में इसमों में छात्रा है आफ देखेंगे इसका जो डंड blij Вас उपकर हें उ सकी अलग है इसमें इस में थी श्यात्रें पर खालकुण जो में बृण है बैसे में भी तीनि शाट्र इसित्गे द्लेन्ड है है और हब सब्सक्राइब फोर फ्रिमल ेटुडिन हैं पॉर दो पहुत हैं इस रूप में भी और उन पर सकते हैं इस प्रकार की आकरति को हम दैनल आकरतिके नाम से समझने हैं अब यह भी चांद जाहिए कि एक सुवाई अच्छा है थोड़े इसके हिस्ट्रोल के वेग्राउंड को देखते हैं जो आप लोगों ने देखा इस फिगर में क्या मेनिंग समझाने का प्रयास हम लोगों किया गया है इसके क्रिटिकल विंद को समझते हैं चारी चारों की संख्या को हम प्रथम साईन एकसिन के संख्याओं को दूदी चितर के आयतों से जाफ्क Hiya影片 है इसमें उनके विविन बुडू को लिख सकते हैं इस ये गल्काउर थे घंगल कउप में अलाग ओलाग सेटके फांमें कैसे किया जाएगा उसको इस प्रस्थीत करते हैं कि इस बिजिि प्रकार चित्रन को डंड अर्ए कहा जाता है इसका बनाना प्रैकोस पर आदीकान्स जो यह डंड का ग्राफ वार ग्राफ है इसका मनाना बहुत ही होता है इसलिए अधिकांसम इसी प्रकार के ग्राफ का उपयोग करते हैं डंड आरेक की लमई छात्रों की संख्या या अबृति की अनुपाद में रखी जाती हैं डंड आरेक लंबो तो छहितित किसी भी दिसा में बनाया जाता है डंड आरेक के विवें रंगों विवें प्रकार के रेखाओं को भर देने से अगर्सक बन जाता है जिससे हम अपने डाटाज को बड़े प्रेश्थित रूप में प्रस्तूत करते हैं इसको समझते हैं इस एक्जामपल से बात आपको समझने आ जाएगी हम डाटाज को कैसे प्रजेंट करते हैं यह देखिए हमारे प्रकार के हमारे पास इस प्रकार के डाटाज आपको मिलेंगे इसमें क्य FRC को जो seemingly optimize को है nose दूसरे कोषण के दूसरे ऊसी कोषण के थाड़ आप्षार पर स्ट्रेट किया उसी कोश्चन के फॉर अप्शन को फिर पीटूशन ने स्ट्रेट किया अब इसी बात को आप सथार जन्मानस तक सहाज़ता सरलता के पहुंचाना चाहा रहे हैं तो आप इसको डंड ग्राफ के रूप में कैसे प्रिश्चुत करेंगे यह देखते हैं इस फेगा से जो एक्स एक्स पर कालम बना हुआ है जैसे यह बाते इसमें आप नम्मर आप करेंदेट पूट अप कर देंगे और वाई एक्स पर चैनित देखते हैं कि हर एक मिश्चित क्लास इंटरबल की बात या एक डिवीजन इसकल टू 50 नमबर आप स्टुडेंट्स तो जब एक विकल पर पचास विद्यार्थियों की बात हमने किया तो पचास पचास के इंटरबल में हमने इस नमबर आफ इस डून को फूट अप कर दिय दिया जिरो से 50 हैंट से 51 51 से 100 वन से 50 151 से 200 200 वां से 550 तक अब इस रों में 1234 चनीत अब देखिए पहले आप संपे 44 कंडिये ने सेलेक्ट किया तो दूस्ट पहले आप संपी इसका जो फीगर बना यह 50 है 50 से कुष लेस इसका मतलब यह 44 दूसरे क्वोशन पर ही 106 सेलेक्ट किया सव यह इससे कुछ इबाब 106 कि तीसरे को आप्शन पर 198 यह 200 है इससे कुछ अधिक 198 कि फोर्थ आप्शन पर 52 यह 50 इससे कुछ अधिक 52 प्रिकार से आकरित को आप डंड ग्राफ के रूप में इसको प्रिजंड करते हैं ऐसे दो आप्शन होगा नमरा फेक्वांसी जान नमराफ कंडिडेट्स इसको हम इस रूप में ऐसे प्रस्तुत करते हैं एक कोश्चन और देखते हैं इसको हम भी प्रिजंड करेंगे किसी भी मिन प्रकार के परिच्ण दिया गया या आपका हो मुख है आप लोग इसे करके कमेंट करेंगे और इसके ग्राप करके भी कमेंट करेंगे यह नम क्लास दिया गया एक क्लास में कोई जी सामान ज्यान का परिच्ण किया गया उस सामान गया परिच्ण में पाया गया कि अधिकांस नम्मराव कंडिडेट्स का जो अध्यमान है वो इस प्रकार है जिसपे क्लास क्लास में फोटी सेदम में मेında में बंडी प्रासथ करेंगे इसका अगरा बना करके हमको आप कमेंट वाक्स में दिखाएगे करेंगे रूपने का प्रयाज किया आज के लिए इतना ही फैंक यू श्टुडेंट्स बीडियो को वाज करने के लिए आपको वीडियो को लाइक करें share करें और चैनल को नितिन लर्णिंग इस्टेशन आप लो सब्सक्राइब करें जिसे बिल आइकन को भी प्रेस करें जिसे आपका इसका फर्दर अपडेट मिलता रहे थेंक्यू प्लास